हलो दोस्तों, वेलकम टू माई इटूब चैनल क्या आप इमेजिन कर सकते हैं कि एक इंसान किसी कार में चोरी करने के लिए जाता है लेकिन उस कार के सेक्रिटिव सिस्टेम की वज़े से वो उस कार में ही फज़ आता है आप समझ गए होंगे कि मैं किस फिल्म की बाते कर रहा हूँ ये फिल्म का नाम है 4x4 ये फिल्म रियल लाइफ इवेंट से इंस्पायर होकर बना है जो आपको वीडियो के आंत में पता चलेगा तो मेरे साथ अंत तक बने रहिए फिल्म के सुरू में हमें एक कॉलनी दिखाय जाता है जहां हर तरफ CCTV कैमरा और दिवारों पर टूटा हुआ गलास लगा होता है ऐसा देखकर लग रहा होता है कि उस कॉलनी में चोरी बहुत जादा होता है इसलिए सेक्यूरिटी इतना टाइट है थोड़े ही दिर बाद एक आदमे एक कार के पास आता है जो कि XIV 4x4 कार होता है उस आदमे का नाम सीरो है जो कि वहां चोरी करने आया है सीरो एक बॉल की मदद से कार को उपन कर लेता है और का स्टेरियो सिस्टम निकाल लेता है यानि कि Siro car का stereo system चोरी करने आया था Siro stereo system निकाल लेने के बाद में car में उल्टी सिधी हरकत करता है car के पीछे का sit पर toilet भी कर देता है और वो वहाँ से जाने लगता है बाहर निकलने के लिए जैसे ही car का gate open करता है लेकिन open नहीं होता है दरसल वो car security proof था अब Siro की मुसीवत यहां से शुरू होने लगता है वो आगे पीछे सब gate को open करता है लेकिन Siro को बाहर निकलने का कोई रास्ता नहीं मिला जिस back street पर Siro ने toilet किया था वहीं पर Siro को अपना हाथ भी रखना पड़ता है car का gate open करने के लिए फिर Siro एक लोहे के रड से car के सीसो को तोड़ने की कोसिस करता है लेकिन car में bullet proof glass लगा होता है जिस कारण से Siro को कोई फाइदा नहीं होता फिर वो दरवाजे के ताले तोड़ने लगता है लेकिन इसमें Siro खुद जखमी हो जाता है Siro फिर अपनी पतनी को भी कॉल करता है लेकिन इतनी अच्छी किस्मत कहां थी उस फोन की बैटरी भी डेड हो जाती है फिर Siro अपनी बंदुक निकाल कर फाइर करता है लेकिन bullet glass में लगके Siro के पैर में वह उल्टा लग जाता है अब Siro बुरी तरह जखमी हो गया था उसे गोली लगी है और हाथ भी घायल है वो अपनी टीसेट को निकाल कर जखम को बांगता है असल में कार में बाहर से काला सिसा था अंदर का कुछ भी बाहर से नहीं दिखता है लेकिन कार के अंदर से बाहर का सब कुछ दिखराई देता है और कार साउंड पुरूफ भी है मतलब अंदर की अवाज बाहर नहीं जा सकती मतलब वो कार Siro का कब्र बनने वाला था Siro अस्टेरियो को वापस अपनी जगा पर लगा देता है और दिमाग को अराम करने के लिए गाना सुनता है Siro की भूक और प्यास से हालत खराब हुआ जा रहा था लेकिन हैरानी की बात यह है कि अभी तक कार का मालिक नहीं आया है फिर थोड़ी दिर बाद कार के स्क्रिन पर एक कॉल आता है जो की एक्सिव भी कार के मालिक का फोन था जिसका नाम एंडरिक फेरारी है Siro उसका फोन रिसीब करता है एंडरिक बताता है कि वो पेसा से डॉक्टर है एंडरिक कार के बारे में बताता है कि फुल बुलेट प्रूफ और सांड प्रूफ है और Car Enric के Mobile से Connect है जो कि Enric अपने घर से बैट कंट्रोल कर रहा है Ciro गुसा में Enric को गाली देता है और कहता है कि मुझे यहां से बाहर निकालो Ciro को ऐसे गाली नहीं देना चाहिए था फिर Enric बताता है कि उसे 28 बार लूटा जा चुका है और Ciro को लेकर 29 बार हो गया Enric Ciro से एक सवाल पूशता है कि अगर तुम अपने बच्चे को चोरी करते हुए पकड़े गए तो क्या करोगे तो जवाब देता है कि मैं उसे पुलिस की हवाले कर दूँगा Enric जवाब देता है कि उसे कोई पुलिस जज, वकील कोई नहीं ठीक कर सकता सिवाए तुम्हारे मतलब आप समझ गए होंगे कि Enric क्या कहना चाता है Ciro से आप चोर हो तो आपके बच्चे कहां से अच्छे होंगे Enric की बातों से पता चलता है कि उससे पुलिस से भरोसा उठ गया है और 28 बार लूटा जा चुका है इसलिए और यहीं पर हमें मालूम चलता है कि Ciro एक हत्यारा भी है पहले Ciro ने कई मडर भी किया है फिर Enric फोन कट कर देता है और अपने फोन से कार का AC ON कर देता है जिससे की Ciro को थंड से कापने लगता है थोड़ी दिर बाद Enric फिर कॉल करके पानी देता है जो की कार धोने वाला पानी होता है जो की बाद में Ciro को नुक्सान पहुंचाएगा लेकिन Ciro प्यासा होने की बज़ा से वो पानी पी लेता है थोड़ी दिर बाद एक पुलिस की गाड़ी AXIVV कार के पास आकर लगती है जिसमें Ciro लॉक है जिसमें Ciro की जिंदा रहने की उमीद दिखाई देता है पुलिस ओफिसर वो कार को देखता है और एक चलान परची करक देता है कार पर गाड़ी के काले सिसे की बज़े से अंदर से Ciro बहुत आवाज लगाता है लेकिन वो पुलिस अधिकारी का कोई जवाब नहीं आता फिर कुछी देर बाद बारिस सुरू हो जाती है अजीब बात ये थी कि अंदर Ciro प्यास से तडप रहा था और बाहर बारिस हो रही थी राज से सुबा हो गया और Ciro भूग से हाल बेहाल हो रहा था Ciro फिर से दरवाजा तोड़ने की नकाम कोसिस करता है और एंरिक अपने और अपनी बेटी के साथ हुए ट्रेजडी सुना रहा था Ciro को Ciro को कार के अंदर में एक बुकले टाइप का मिलता है जिसे वो पढ़ता है लेकिन कोई फाइदा नहीं होता है और वो उस किताब के पेज को फार कर खाने लगता है कागज खाने पर प्यास भी लगता है अब आप समझी गए होंगे कि Ciro क्या पिया होगा वो पिया था अपना टोईलेट थोड़ी दिर बाद दूसरा चोर आकर उसी कार्म के ताला को तोड़ने लगता है लेकिन उस चोर की किस्मत अच्छी थी कि कुछ लोग उसे पकड़ कर पुलिस के हवाला कर देते हैं अब Ciro बहुत कमजोर भी हो गया था क्योंकि दो दिन से कुछ खाने पीने को भी नहीं मिला था बेचारे को फिर एगले दिन सुभा एंडरिक का फोन आता है और एंडरिक सीरो से उसका आईडी पूशता है पहले तो सीरो नहीं बोलता और फिर बताता है एंडरिक सीरो के परिवार वालों को एक लाग डॉलर देता है और बोलता है कि सीरो की लॉट्री लगी है फिर एंडिक सीरो के सारे क्रिमिनल्स रिकॉर्ड बताते हैं उसे कब, कहां, किसका मडर किया है मतलब आप तो समझ गए होंगे कि एंडिक सीरो को सबक पढ़ा रहा है किसमत से सीरो का फोन ओन हो जाता है और वो अपनी पतनी को कॉल करता है लेकिन कॉल नहीं लगता है, कुछ नेटवर्क समस्या के कारण ऐसा होता है वहीं आगे सीरो कार को आन करतेता है, लेकिन कार रिवर्स गियर में डाला हुआ होता है फिर भी वो कार को फीछे करता है, और एक दिवार में जाकर टकरा जाता है और कार का सिसा तोड़कर सीरो बाहर निकल जाता है और सबसे पहले एक रेस्टूरेंट में जाकर पानी पीता है और बर्गर खाता है जब सीरो को पेमिंट करने के लिए कहा जाता है तो रेस्टूरेंट के क्रमचारियों को वह गोली मार देता है लेकिन ये सब Sero का सपना था मतलब आप समझ गए होगे कि Sero को सपना भी हत्या करने का ही आता है कुछ दिर बाद Andrix फिर Call करता है और इस बार Andrix कार के सामने आया होता है Sero से मिलने के लिए Andrix जैसे ही कार का गेट ओपिन करता है अंदर से बहुत ही गंदा महक आ रहा होता है फिर एंडरिक कार्ग में पर्फ्यूम स्प्रे करता है और सीरो से बाते करने लगता है सीरो से बंदुक लेकर सामने रख देता है और एंडरिक सीरो को सिगरेट जला कर देता है एन्रिक फोन पर अपने किसी मरीज से बात कर रहा होता है इसी भी सीरो एन्रिक पर गोली चला देता है और सीरो कार से बाहर निकल जाता है लेकिन इस वार सीरो का कोई सपना नहीं था वो सच में बाहर आ गया था और कॉलोनी में हवाई फायरिंग कर मदद मांग रहा था लेकिन कोई भी अपने घर से बाहर नहीं निकल रहा था ऐसे मदद मांगेगा तो कौन मदद करेगा इतने में एन्रिक कार से निकल कर आता है और सीरो से बंदुक छिन लेता है और सीरो को वापस कार में ले जानने लगता है असल में जब सीरो गोली चलाता है तो एंडरीक बज जाता है इतने में वहाँ पूलिस, मिडिया और कॉलनी के लोग आ जाते हैं एंडरीक वहाँ पर सीरो की मदद करने आया था और सीरो ने तो पूरी रायता ही फैला दिया एंडरीक सीरो को गन पॉइंट पर रखा हुआ था तो वहाँ पर सब लोगों को यही लग रहा था कि एंडरीक क्रिमिनल है फिर कुछ दिर बाद जब सब लोगों को मालुम हुआ कि सीरो एंडरीक की कार में चोरी करने आया था तो कुछ लोग बोल रहे थे कि एंडरीक को मार दो वहीं कुछ लोग बोल रहे थे छोड़ दो सीरो भी एक इंसान है और वहीं पर ये खबर पूरे न्यू चैनल में फैल गया था फिर एक वरिष्ट अधिकारी आकर एंडरीक को समझाने की कोशिस करते हैं लेकिन एंडरीक को पता था कि कुछ दिन बाद सीरो फिर से आजाद हो जाएगा जेल से एंडरीक सीरो को छोड़ देता है और खुझ एक्सिव भी कार में चला जाता है और अपने आपको कार के साथ ब्लास्ट कर लेता है वहाँ पर लोगों को साबित हो जाता है कि एंडरीक सरीफ इंसान है वो बस सीरो को सबक सिखाना चाहता था एंडरीक जैसा बोलता है वैसा ही होता है सीरो फिर से अजाद भूंता है जबकि उसने कई मडर भी किया है और यहीं फिल्म का अंत होता है दोस्तों नीचे कमेंट सेक्सर में जरूर बताना की आपको फिल्म की कहानी कैसी लगी और मैं आपको बता दूँ कि यह मुवी रियल इवेंट पर बेस है ऐसा केस 2019 में आजेंटीना में हो चुका है एक इंसान कार में गया था चोरी करने के लिए और उसी में फस गया नेक्स्ट आपको किस फिल्म का एक्स्प्लानेशन चाहिए कमेंट सेक्सर में जरूर बताए और हाँ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले और रेगुलर अप्डेट के लिए बेल आइकन दवाए तब तक के लिए बाई बाई मिलते हैं अगले वीडियो में